जीवन को सुख और सांती से जीने के लिए हमें कुछ बातों का ध्यान रखना बहुत जरूरी होता है ये बाते जो लगती तो बहुत चोटी सी हैं पर उनका असर हमारे जीवन पर बहुत गहरा और व्यापक होता है दोस्तो आज ऐसे ही कुछ चोटी चोटी बातों पर हम अमल करेंगे जिसे जीवन में अपना कर हम अपने जीवन में एक अच्छा बदलाव ला सकते हैं और वो बदलाव हमें सुख और शांती का अनुभव करा सकती है दोस्तो अगर आपने अभी तक हमारा ये चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे प्लीज सब्सक्राइब कीजिए और साथ ही दोस्तो बेल आइकन पर भी प्रेस कीजिए ताकि आप तक हमारे लेटेस्ट वीडियो के अपडेट्स पहुत सके गुस्से में कभी कोई निर्णे न ले गुस्से में किया गया कोई भी फैसला इनसान जज़बाती होकर लेता है उसमें समझ नहीं होती है सही फैसला करने के लिए विवेक और शान्त दिमाग से काम लेना बहुत ज़रूरी है जब भी आपको गुस्सा आए या क्रोध आए आप एक काम केजिए दस से लेकर एक तक उल्टी गिनती जी हाँ दस नौ आठ साथ छे पाँच चार तीन दो एक सुन्या देखिए आपको गुस्सा भी सुन्या हो जाएगा विर्बल की एक लाख टके की बात आपको याद रखनी चाहिए कि ये वक्त भी चला जाएगा दोस्तों कभी-कभी जीवन में ऐसा मोड आता है ऐसा समय आता है कि हम बहुत परिशान हो जाते हैं समझ में नहीं आता है कि हम क्या करें कैसे निकले इससे अगर आप किसी भी समस्या से परिशान है और आपको उसका सॉलिसन नहीं मिल रहा है उसका हल नहीं मिल रहा है तो कोई बात नहीं ये समझे कि ये वक्त भी कुछ बल का मेहमान है ये वक्त भी चला जाएगा और अच्छा वक्त आपके पास आने वाला है जब हम किसी नई जगा जाते हैं तो वहाँ पर किसी रागिर या मुसाफिर से कुछ पूछने से ज़्यादा अच्छा है हम किसी अच्छे से होटल में जाएं वहाँ पर चाय नास्ता करें या फिर किसी दुकान पर जाकर कुछ खरीदारी करें उस दुकानदार से या होटल के मालिक से हम यह पूछे कि भाई साब मैं यहाँ पर नया हूं मुझे इस जगह पर जाना है मुझे आप थोड़ा समझा द 10% जो है आमदिनी का उसे भविष्चे के लिए सुरक्षित रखिए हमें भविष्चे में हमें कभी भी पैसे की जोदत पढ़ जाती है ऐसे में हम अगर अपनी कमाई का सारा पैसा खतम कर दे तो फिर हम आने वाले समय के लिए किसी भी समय के लिए तयार नहीं रह सकते 10% कमाई का अगर हम जमा करें उसे अच्छी जगा निवेश करें SIP वगरा करें तो देखिए दोस्तों कितना फाइदा मिलता है छोटी छोटी रखम एक साथ इकटा होकर एक बड़ी रखम बन जाती है आपके पास जो पैसा है वो आपको फीचर में बहुत काम आता है सस्ता रोय बार-बार महंगा रोय एक बार यह वाली कहावाद आपने जरूर सुनी होगी ऐसा कई बार होता है कि हम सस्ते के चक्कर में पढ़के कोई घटिया क्वालिटी का समान घर ले आते हैं मेरा कहना सिर्फ यह है कि आप क्वालिटी कंपेर कि जिए जो चीज अच्छ पड़ता है फिर उसकी मरम्मत इसमें हमारा किमती वक्त चला जाता है तो अच्छी चीजों के आदत डालिए क्वालिटी मैंटेन कीजिए अपने घर के सामान को हमेशा सही जगह पर रखने की एक आदत बना लीजिए इससे एक तो आपको वह सामान दुवारा ढूनने में दिक्कत नहीं होगी आपका समय बरबाद नहीं होगा और सबसे बड़ी बात आप जुनजलाहट और गुस्टे के शिकार नहीं होगे हमें हमेशा समान को अच्छी जगह पर रखना है ताकि वो समान विवस्तित रहे एक विवस्तित घर एक विवस्तित टेबल एक विवस्तित कार्यस तल ही आपके जीवन को विवस्तित कर सकता है अगर आपको ये जानकारी पसंद आई तो इसे जरूर शेयर कीजिएगा हमार झाल